नमस्कार दोस्तो आज इस वीडियो में आप लोगों को प्रूफ के साथ ये बताने का ट्राई करोंगा कि कैसे मेरा एक पेसेंट का मानसिक नापुन सकता की समस्या को लगभग लगभग एक से डेड़ मैने का अंधर होमेोपैथिक ट्रीडमेंट की मदद से कैसे ठीक किया ज चुका है तो मैं डॉक्टर सुप्रियोदत्ता तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो ये जो पेसेंट है ये राजस्तान जैपूर का रहने वाला है इनका एज 28 है और ये एक बिजनेसमन है और इनका टूरिजम का बिजनेस है और आज से 6 महना पह लेकिन यही बंदा जब हस्तमाथून क्या करता है अकेले में तो तब इनको बहुत अच्छा एक्रेक्शन आता है और इजाकूलेशन भी होता है लेकिन जब भी ये real sex strike क्या करता था अपना wife के साथ तो इनको erection बिलकुल भी नहीं आता था और सबसे अजीब बात ये है कि ये जो मेरा patient है ये एक businessman के साथ साथ ये एक bodybuilder भी है इनका दो hobby है एक है bodybuilding करना इनका घर में ही gym है ये हर दिन workout क्या करता है अपना घर का gym में और दूसरा उनका hobby ये है कि वो हर दिन regularly 4-5 घंटा pond movie देखा करते थे और वो pond movie देखने का बाद regularly हर दिन हस्त मैं थुन क्या करते थे और ये pond देखकर हस्त मैं थुन करने वाली आदत ही है जिसके कारण आज इनको ये दूरदसा देखना पड़ रहा है और ये patient धिरे-धिरे anxiety और depression का भी सिकार बन चुका था और ये patient इतना हतास था इतना मांसिक रोगी बन चुका था कि ये जो है ये आत्मा हत्या तक करने के लिए तैयार हो चुका था और इस तरह का इतना गंभीर समस्या लेकर ये patient मेरे पास आया था आज से दो महना पहले हाला कि ये मेरे पास आने से पहले लेकिन वो होमेोपैद भी इन्हें क्यूर नहीं कर सके फिर अट लास्ट वो मेरे पास आये आज से दो मेहना पहले और मैंने उनका treatment को चालू किया हाला कि ये case लेते वक्त मुझे भी डर जैसा feel हुआ क्यूंकि इनकेस अगर medicine ने काम नहीं किया या फिर थोड़ा late से काम किया तो ये जो patient है ये कुछ भी कर सकता है इसका mental condition इतना खराब था क्यूंकि इन्होंने मुझसे what's up पे जो पहला message किया है वो अगर आप सही से पड़ोगे तो फिर आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि इनका mind में क्या चल रहा है तो इसलिए मुझे थोड़ी सी घबराहट हो रही थी हाला कि इस तरह की zero cases life में solve किया हो हर हपता मुझे एक दो इस तरह का cases देखने को मिलता है और एक भी ऐसा case नहीं है जो मैं solve नहीं कर सका बट फिर भी ये case लेते वक्त थोड़ा सा डर मुझे भी लगा तो इस patient का दिमागी हालत मांसिक condition देखकर ही मुझे पता चल चुका था कि कौन सा medicine इस patient को दी जानी चाहिए बट फिर भी case taking तो करना ही होता है और case taking के दोरान भी एक ही बात बार बार इनका जहम में आ रहा था कि मैंने मेरा fitness को maintain करने के लिए इतना कुछ किया इतना कुछ maintain किया, इतना जिम किया, इतना healthy diet लिया और इतना body building किया और अब जब मेरा सरीर को in return मुझे कुछ देने का बारी आया तो मेरा खुद का सरीर ही मुझे धोका दे दिया इतना fitness, इतना healthy diet, इतना body building, इतना कुछ करने का कोई मतलब ही नहीं रहा इनको ऐसा feel हुआ करता था कि उनका life में आज जो कुछ भी problem हो रहा है ये उनका सारीरिक कमजोरी का कारण हो रहा है उनका physical debility का कारण हो रहा है बट इन reality उनका ये जो problem हो रहा है ये कोई physical debility या फिर कोई सारीरिक कमजोरी का कारण से नहीं हो रहा है He is completely fit and fine उनका ये जो problem हो रहा है ये मांसिक नापुन सकता के कारण हो रहा है उनको और ये मानसिक ना पुन सकता, इनके अंदर develop हुआ excessive porn देखकर हस्त मैं थुन करने का कारण से बहुत बड़े-बड़े sexologist को ये कहते हुए सुना हो कि हस्त मैं थुन का कोई side effect होता नहीं है excessive porn देखकर हस्त मैं थुन करना ये बिलकुल normal है उनके लिए तो मेरे ख्याल से उन बड़े पंडितों को, उन बड़े एक्सपर्ट को, मेरा ये केस, मेरा ये वीडियो उन लोगों को बिल्कुल देखना चाहिए उन लोगों को भी पता चल जाएगा कि हस्त मैथुन का साइड एफेक्ट होता है या नहीं दोस्तों जब भी आप excessive porn देखकर हस्त मैथुन क्या करते है तो फिर आप जो है real sexuality से दूर चले जाते हो ये बात बहुत लोगों को नहीं पता है और बहुत लोगों को पता चल चुका है इस तरह का जितना भी cases मेरे पास आज तक आया है वो सभी cases के पीछे जो history मुझे देखने को मिला है वो है excessive porn देखकर हस्त मैथुन करना porn addiction और bad effects of onanism के कारण ही इन लोगों में ये problem develop हुआ है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि porn film में दिखाई हुई artificial चीजों को आपको अच्छा लगने लगता है और जब आप ज़्यादा porn देख लेते हो तो फिर आपका mindset भी एक porn star की तरह ही हो जाता है आपको उस तरह का ही हरकतों से sex करने का मन करता है आपको वैसा ही atmosphere चाहिए जैसा atmosphere आपने film में देखा है और आपको आपका partner का body parts भी वैसा ही चाहिए जैसे आपने film में देखा है और in reality जब आपको porn film जैसा atmosphere नहीं मिलता है तो फिर आपको properly erection भी नहीं आपाता है और आपको भी hand practice ही ज़्यादा better लगने लगता है और इसलिए जब भी इस तरह का patient हस्त मैं थुन क्या करता है तो फिर उनको बहुत अच्छा erection देखने को मिलता है क्यूंकि उनका mind और उनका body इस तरह का habit से ही addicted हो चुका है और as a result इस तरह का patient से real sex भी नहीं हो पाता है तो इस तरह का condition के लिए हॉमोपैथी में बहुत सारी medicine है जो कि patient का symptoms का उपर काम करता है लेकिन इस case में इस patient का जो symptom था जो लगसन था वो था aurummate का और फिर इस case में हम लोगों ने aurummate 0x1 से start किया है aurummate 0x1 for the first month and aurummate 0x2 for the second month और साथ में इनको बुफो 1M का एक dose और बुफो 10M का एक dose दिया गया है इन्हें aurummate इसलिए दिया गया है क्योंकि ये एक सिफलिस मायजम की एक patient है और aurummate सिफलिस मायजम की एक बहुत ही अच्छी दवा है और इसलिए सिर्फ तीन कीजों को मध्य नजर रखते हुए हम लोगों ने इस केस में aurummate को prescribe किया है वो है excessive anxiety, hopeless and great desire to commit suicide aurummate में एक खास feeling है कि मैंने तुम्हारे लिए इतना कुछ किया लेकिन जब तुम्हारा बारिया मेरे लिए कुछ करने का तो तुमने मुझे धोका दे दिया तो फिर साइद मेरे लिए मर ही जाना बहतर है अब मैं इस दुनिया में जी कर क्या करूंगा जिसके लिए मैंने सब कुछ किया सब कुछ sacrifice किया उसी ने मुझे आज धोका दे दिया है तो फिर मैं जी कर क्या करूंगा साथ मेरे लिए मर ही जाना बहतर है और इस तरह का feeling औरमेट की patient में बहुत ही prominent है अगर आपने मेरा औरमेट वाली वीडियो देखा है तो फिर आपको पता रहेगा क्योंकि उस वीडियो में मैंने पहले ही इस feeling का जिकर किया है और इस patient का mind में भी यही बात हावी हो चुका था कि मैं अपने आपको fit रखने के लिए अपने आपको maintain करने के लिए healthy रखने के लिए इतना सब कुछ किया इतना gym किया, इतना workout किया, healthy diet लिया, body का पीछे इतना मेहनत किया इतना सब कुछ करने का बावजूद भी, इतना body building करने का बावजूद भी आज मुझे physical weakness का कारण नापुन सकता develop हो गई है और अब मेरे लिए मर ही जाना बैतर है, अब मैं किसी काम के like नहीं रहा इनका खुद का उपर ही एक हिन भावना develop हो चुका था फिर मैंने इन्हें थोड़ा समझाया कि आपको physical weakness बिल्कूल भी नहीं है सारे दिक कमजोरी के कारण आपका अंदर नापुन सकता develop नहीं हुआ है आपको मानसिक नापुन सकता है और ये मानसिक नापुन सकता develop हुआ है एकसेसी पॉन देखकर हस्त मैं थुन करने का कारण से और इसी लिए मैंने इनको aurum med prescribe किया और साथ में buffo को भी prescribe किया क्यूंकि bad effects अप onanism को खतम करने के लिए buffo एक बहुत ही अच्छी दवा है और इस problem के लिए उनका treatment मेरे पास सिर्फ दो मेहना चला और दो मेहना का अंदर इस case को पूरी तरह से close किया जा चुका है और आज से 20 दिन पहले ही उनका message मेरा whatsapp पर आया था आप पढ़ सकते हो कि वो क्या लिखते है लेकिन ये video में उस time जल्दबाजी में नहीं बनाया था क्योंकि मैं थोड़ा wait करना चाता था कि क्या कोई changes आता है कि नहीं वो मैं देखना चाता था और मैं इसलिए wait किया और patient का एक बार counseling किया और counseling करने का बाद मैंना देखा कि patient is doing very well और ये patient जब से ठीक हुआ है तब से लेकर आज तक इनको ये problem दोबारा face करना नहीं पड़ा है तो कहने का मतलब सिर्फ एक मेहना दस दिन का अंधर ही इनका problem को पूरी तरह से solve किया जा चुका था और कल ही उनका case को close किया गया है और उनको nose road भी दे दिया गया है ताकि उनका ये problem जिन्देगी में उनको और कभी भी ना हो तो दोस्तो ये है होमेपैथी ये है case टेकिंग करवाने का फाइदा इसलिए दोस्तो मैं आप लोगों को बार बार कहता हूँ कि आप लोग case टेकिंग करवा कर ही कोई medicine ले इस patient का case solve हो पाया क्यूंकि इन्होंने मुझ से proper case टेकिंग करवाया इस तरह का case case टेकिंग किये वगयर कभी भी solve नहीं किया जा सकता है इस तरह का case टो क्या कोई भी case homeopathic treatment अगर आप लेते हो तो उसमें case टेकिंग करना बहुत ही जरूरी होता है दोस्तो ऐसा बहुत लोग है जो कि मुझे whatsapp पर हर दिन अपना problem को लिखते है और उस problem के लिए कोई एक medicine का नाम recommend करवाना चाते है लेकिन homeopathic में कोई भी दवा recommend करने के लिए इतना थोड़ा detail sufficient नहीं होता है दोस्तो chronic cases के लिए तो बिल्कुल भी बताया नहीं जा सकता है acute case हो फिर भी बताया जा सकता है तो दोस्तो मैं इस वीडियो को और ज़्यादा लेंदी नहीं करूंगा और आपने देखा कि कैसे मेरा एक patient का मानसिक नापून सकता की समस्या को लगभग लगभग देड़ से दो महने का अंधर पूरी तरह से ठीक किया जा चुका है homeopathic treatment की मदद से तो दोस्तो मैं इस वीडियो को यहीं paint करना चाहूंगा और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आएगी और मेरा यह जो वीडियो है आप लोगों के लिलापकर रिसाबित होगी और अगर आप लोगों को मेरा यह वीडियो अच्छी लगती है तो एक like जिरूर कर दीजिएगा और साथी साथ नेरे चैनल को सस्काइब कर दीजिएगा और बैल आइकन को दवना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तो So thank you very much and have a good day